तो आज की इस नया वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाऊंगा कुछ इस टाइप का क्रियेटिव फॉटो रिडिंग गाइज है आप जैसे की डिस्प्ले के ओपर देख सकते हो तो गाइज बहुत सिंपल है डिंग करना वीडियो को बस आप लोग एंड तक देखो आप लो क्योंकि वहीं पर ही मैं सब कुछ अबडेट देता हूं तो इस फॉटो का भी वहीं पर अबडेट दिया था कि इस फोटो-काbody और हाँ और एक बात गाईस बहुत दीन से बहुत लोग कमेंट कर रहे हैं कि भाई तू जो लिंक देता है उस लिंक से डाउलोड नहीं हो पाता है भाई देखो यार मैं कोई अग्दम डाइक ड्राइब लिंक देता हूं फिर भी अगर आप लोग का डाउलोड नहीं हो रहा है तो यह आप लोगो का प्रोब्लेम है ठीक है यह मेरा प्रोब्लेम नहीं है यह आप लोग का प्रोब्लेम है तो पहले आप लोग क्या करना पड़ेगा यहाँ पर background open करने के बाद add photo से अपना photo जो है उसको add करना पड़ेगा तो उसके पहले आप लोगो draw tool में जाना ही ठीक है, draw tool से photo को add करना ही क्योंकि सहरो डालना होगा, तो यहाँ पर add photo से मैं photo को add कर लेता हूं simply, so guys यहाँ पर जैसे कि देख सकते हूं, photo add कर लिया हूं and cut out प किया था, तो आप लोगों मैं simply दिखाएता हूं, बहुत simple करना देख के hard लग सकता है, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से यहाँ पर मैं बिठाया था, ठीक है, तो यहाँ पर आप लोगों को भी बिठा देना है and simply यहाँ पर ears बड़ टूल पर जाओंगा, क्योंकि मुझे जाना है, आप लोग का अगर जाना की जुरुरत परेगा, तो जाना भाई, क्योंकि यहाँ पर देख सकते हो, side side में थोड़ा बहुत रह गया है, यहाँ पर background, तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से में जल्दी से यहाँ पर ears कर लेता हूँ, तो आप लोग को भी एक छोटए-छोटए चीज के उपर धियान देना होगा, तबही एक फोटो अच्छा बन पाएगा, ठीक है, आप लोग को इस चीज के उपर धियान देना परेगा, कि एक छोटा चीज यहाँ पर रहे गया है, तो उसको नहीं हटाएंगे, तो भाई, फोटो एक चीज के लिए बहुत खराब हो सकता है मतलब देखने में खरब लग सकता है तो आप लोग अपर जो लेयर वाला ओप्सिन है यहाँ पर क्लिक करना है एक सब्सक्राइब लेके लेका है और यहां साइज सकते हैं पर 6 लेके रखाँ तो सेट कर दूँगा तो कुछ इस तरीके से यहां पर नीचे से में पैर के नीचे आपा सर डाल दूंगा ठीक है हलका सा एड़ दम हलका सा डालूँगा जदा डाला ज़्यादा अगर डालोगी तो भद्दार आएगा दिखने में तो कुछ इस तरीके से मैं हलका करके डाल दिया हूँ ठीक है देख सकते हो यहाँ पर तो अब आप लोगो को कर देना है यहाँ से डन और डन करने के बाद कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से ठीक है और इसका जो ब्लैनगमोर्ड फील अपलोगों को चेंज करके के स्क्रीन करना पड़ेगा ठीक है कूछ इस तरीके से मैं यह वाला PNG देख सकते हो और इसका भी blend mode आप लोगो simply change करके screen कर देना है और ब्रा करना है आप लोगो कुछ इस तरीके से एंड यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगा देना है और जो face के ऊपर आ रहा है उसको erase कर देना है इसका जो opacity है हलका सा कम कर दूंगा कुछ यहाँ पर रखूंगा 50 ठीक है 52 एंड डन कर दूंगा डन करने के बाद यहाँ पर एक हैर्स PNG उसके था तो उसको भी यहाँ पर add कर लेते है इसका पहले काम कर लेते है पहले इसका blend mode change करके screen करने के बाद आप लोगो कुछ इस तरीके से बिठा देना है यहाँ पर कुछ इस तरीके से बिठा देना है simple देख सेक तो एक sign look आ रहा है मतलब आप लोगो को भी कुछ इस तरीके से कर लेना है और करने के बाद आप लोगो को पर हैर्स जो है तो यहां पर हयर्स अप लोगों की अच्छा त virtuous तरीके से पहले हैं यहां 안에 कुछ इस तरीके से सिम्पल आप लोगों में शुम्पल नरी कैसे दिखाऊंगा का ए यह रस भी आ पो का है अच्छे तरीका से मैच हो जायेगा ठीक थोzazzi के यहाँ पर हैर्स अच्छे तरी के से मैं यहाँ पर सेट कर लिया हूं एंड जो ही सब नहीं चाहिए आप लोगों को सिंपली क्या करना है इरेस कर देना है ठीक है तो हाँ यहाँ पर मैं जल्दी से इरेस कर लेता हूं तो गाइज देख से तो simply यहाँ पर इरेज कर लिया हूँ और यहाँ पर done कर दूँगा and done करने के बाद आप लोगो को यहाँ पर कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है simply यहाँ पर आप लोगो फोटो आप सेब कर लेना है draw tool के draw tool के मदद से ठीक है and इस फोटो को ले कर जाना है light room के अंदर तो चलिए light room के अंदर चलते है and guys यहाँ पर जैसे की देख सकतो में light room के अंदर photo को open कर लिया हूँ and यहाँ पर थोरा सा color grading आप लोगो को करना है तो simply आप लोगो पेल ही जो करना है colorable option पर आना है and mix tool पर आजना है ठीक है and hue को थोरा सा decrease करना है and saturation थोरा सा डालना है यह आप लोग अपने मुत्वाब्लिक्स से करोगी तो यह अच्छा है color मुझे यहाँ पर orange type का चाहिए and थोरा सा यहाँ डालूंगा कुछ इतना ठीक है और जो यहाँ पर green color है green color का साइद कुछ काम नहीं है तो यहाँ पर देख सकतो कोई भी यहाँ पर मतलब कुछ भी काम नहीं कर रहा है तो इसको छोड़ रहा हूं यहाँ पर और cn color जो है cn color को थोड़ा सा यहाँ पर आप लोगा सा कम करना है and blue color यहाँ पर हीव को आप लोगो थोड़ा सा कम करना है ठीक है कुछ इस तरीके से एंड तो यहाँ पर माइनस में थरी रख रहा हूं और जो tint है tint को यहाँ पर plus two रख रहा हूं ठीक है and भरवे से नहीं पर increase करूंगा and situation थोड़ा सा down हो गया है and इस tool पर आऊंगा यहाँ पर texture add करूंगा ठीक है texture add कर दिया हो देख सकते हो and कि लिए थोड़ा सा add करूंगा यहाँ पर और days को हलका सा यहाँ पर six तक add करूंगा यहाँ पर हलका सा decrease कर दूँगा ठीक है कुछ इस तरीके से and यहाँ पर आप लोगों का आजाने सुम्पली इस टूल पर सर्पिनिंग डालना है noise reduction and color noise reduction smooth को कम कर दूंगा details ज्यादा क्योंकि भाई details चाहिए हम लोगों को यहाँ पर और इस टूल पर आऊंगा simply choose कर लेना है करने के बाद आप लोगों को सिम्पली आप लाइड वाला उसन पराना है कॉंट्रेस्ट आप लोगों का सा कम कर देना कुछ इस तरीके से और गाइज हाँ और एक बात में आप लोगों को बताना भूल गया था तो बता देता हूं simply ए देख सकते हैं आपा जो हैर से हैर अब आप लोगों बता देता हूं पर वाला पिएटी उसके था नीचे बाला फोर गावड में पार में यूझे तो यह वाला उपर व् करने के पहले आप लोग क्या करना है स्कूछ यहां पर बिठा देना ठीक है मतलब है असका काम पर ले कर ले ना ठीक है? उसके बाद कोई PNG यहाँ पर add करना तो यहाँ पर hairs बिठने के बाद अगर PNG एड़ करोगे तो उसके साथ जो hair से match हो जाएगा मतलब color के साथ combine हो जाएगा तो पता नहीं चलेगा कि hairs यहाँ पर duplicate है मतलब fake है या ओर्जिनल है तो यहाँ पर देख सकतो मेरे थोड़ा सा गलती हो गई करने में यहाँ पर तो आप लोग को बता दिया हो भाई तो कर लेना ठीक है तो यहाँ पर देख सकतो गाईज यही था क्रार गेडिंग तो आप लोग को भी कुछ इस तरीके स और चैनल पर अगर निया हो इस तरीके वीडियो देखना चाहते हो और भी एडिटिंग रिलेटेट वीडियो तो चैनल को भी है सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकोन को प्रेस करकर आल कर देना ठीक है तो चले काईज मीलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई अपना किनल रखना